हेलो स्टूडेंट्स, हम Indian Polity को स्टडी कर रहे थे और इसमें हम एट्थ चैप्टर को पढ़ रहे थे, directive principles of state policy. Student, अपने इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे इम्प्लीमेंटेशंस Of Directive Principle, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो directive principles of state policy दी गई हैं उनका इन्फोर्समेंट, उनका इम्प्लीमेंटेशन कैसे गवर्नमेंट के द्वारा टाइम टाइम पर किया जाता है और उसके द्वारा किन किन बॉडीज़ को बनाया गया, किन किन कॉरपोरेशंस को इस्टेब्लिश किया गया जिससे कि directive principles of state policy को इन्फोर्स किया जा सके, इनको इम्प्लीमेंट किया जा सके। इसको हम अपने आज के इस लेक्चर में स्टडी करेंगे। चलिए स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, जिसमें कि हम सबसे पहले पढ़ेंगे प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया का जो इम्पोर्टेंस है उसके बारे में। स्टूडेंट, जब क्या होता है, जब हमारे देश में हमारा संविधान बनकर तैयार हो जाता है और 1950 में 26 जनवरी 1950 को हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो पूरी तरीके से इन्फोर्स हो जाता है, इनेक्ट हो जाता है, तो उसी टाइम से क्या है, हमारे देश में जो गवर्नमेंट होती हैं, चाहे फिर वो स्टेट गवर्नमेंट हो या फिर वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, उनके द्वारा टाइम टाइम पर क्या है, डिफरेंट लॉज बनाए जाते हैं और बहुत सारे क्या हैं ऐसे प्रोग्राम्स लाए जाते हैं जिससे कि क्या हो, directive principles of state policy को इम्प्लीमेंट किया जा सके, इनको इन्फोर्स किया जा सके। और स्टूडेंट, इसी में हम पढ़ेंगे कि इनकी गवर्नमेंट के द्वारा क्या किया जाएगा, गवर्नमेंट के द्वारा प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया को इस्टेब्लिश किया जाएगा 1950 में, जिससे कि क्या किया जाए, जिसका ऑब्जेक्टिव ये था कि हमारे देश में जो भी जो भी डेवलपमेंट हो, जो वो क्या हो, एक प्लान्ड मैनर में किया जा सके। और जो प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया है इसके थ्रू जो हमारे जो वेलफेयर सोसाइटी का जो कॉन्सेप्ट है, जो वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट है और जो हमारे directive principles of state policy हैं उसको क्या किया जा सके, इनके प्रिंसिपल्स को इम्प्लीमेंट किया जा सके। स्टूडेंट, जो ये प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया जो कि क्या है 1950 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था, इसके थ्रू हमारे देश में क्या है, एक ऐसी योजना तैयार की गई, ऐसी प्लानिंग बनाई गई जिसमें कि जिसे क्या कहा गया, फाइव इयर्स प्लान्स कहा गया, जो क्या होती थी, पाँच सालों के लिए एक पूरा फ्रेमवर्क तैयार किया जाता था कि क्या होगा, अगले आने वाले पाँच सालों में ये विकास कार्य किए जाएंगे, ये डेवलपमेंट वर्क्स किए जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में, ठीक है। जैसे कि एग्रीकल्चर सेक्टर में ये काम किया जाएगा, ठीक है, इंडस्ट्रीज़ में ये डेवलपमेंट किया जाएगा। इस चीज़ से पूरा एक फाइव इयर्स का क्या है फ्रेमवर्क तैयार किया जाता था और उसको क्या है उस फाइव इयर्स के टाइम पीरियड में उन जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको कंप्लीट करने के लिए प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा काम किया जाता था। और स्टूडेंट पाँच साल पाँच साल के टाइम पीरियड के बाद क्या है फिर फिर से एक क्या है नेक्स्ट नेक्स्ट फाइव ईयर प्लान आ जाता था और उसके सारे कामों को क्या है फिर उसके अकॉर्डिंग किया जाता था। जो भी उसमें ऑब्जेक्ट दिए गए हैं, जो भी क्या है उसमें पॉइंट्स दिए गए हैं, उसके अकॉर्डिंग फिर पाँच सालों के लिए काम किया जाता था। लेकिन स्टूडेंट कुछ टाइम के बाद क्या होता है कि इसमें जो प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया है इसकी जो फंक्शनिंग है उसको क्या है कुछ कुछ इनअप्रोप्रिएट माने जाने के कारण इसको क्या है 2015 में जो ये क्या है प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया है इसका नाम चेंज करके नीति आयोग रख दिया जाता है, जिसको कि क्या कहते हैं national institution for transforming India कहा जाता है। और अब जो क्या थी प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया थी, अब इसका नाम क्या हो गया है नीति आयोग हो गया है। स्टूडेंट जो ये पहले प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया थी इसमें क्या है इसके कामों में कुछ त्रुटियां पाई गई, कुछ मिस्टेक्स पाई गई, तो इसीलिए क्या है इस बॉडी को हटा दिया गया और इसको रीनेम कर दिया गया और अब क्या है नीति आयोग है। और इन बॉडीज इस बॉडी का क्या काम है, इसके लिए क्या है पॉलिसी बनाने का काम है। इंडिया के डेवलपमेंट के लिए क्या है डिफरेंट डिफरेंट सर्वेस को किया जाता है नीति आयोग के द्वारा और क्या है डिफरेंट रिपोर्ट्स को भी इसके द्वारा पब्लिश किया जाता है, ठीक है। और डेवलपमेंट के लिए, कंट्री के डेवलपमेंट के लिए, गवर्नमेंट के लिए क्या है कुछ जो पॉलिसीज़ हैं उनका फॉर्मुलेशन नीति आयोग के द्वारा किया जाता है। उसके बाद जो सेकंड पॉइंट है उसमें हम ये पढ़ेंगे कि उसके बाद ही पहला तो हमने गवर्नमेंट का जो रोल है वो पढ़ लिया कि क्या किया गया, जो directive principles of state policy हैं उनके इम्प्लीमेंटेशन के लिए प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया का एस्टेब्लिशमेंट किया गया 1950 में, जिसके जिसके थ्रू क्या किया गया एक प्लान्ड मैनर में फाइव इयर्स प्लान्स का क्या है एक एक सक्सेसिव मैनर में कि क्या है हर पाँच साल के बाद क्या होगा एक नया फाइव ईयर प्लान आएगा और उसके अकॉर्डिंग अगले पाँच सालों के लिए क्या होगा उन विकास कार्यों को किया जाएगा, उन डेवलपमेंट के कार्यों को किया जाएगा। तो इस तरीके से ये काम होता था प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। लेकिन स्टूडेंट 2015 में ये जो प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया है इसको रीनेम कर दिया गया और अब इसका नाम बदल कर हो गया नीति आयोग, जिसे कि कहा जाता है national institution for transforming India.
स्टूडेंट उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है उसमें ये कहा गया है कि जो क्या है स्टेट्स हैं, हमारे इंडिया के जो अलग अलग स्टेट्स हैं उनके द्वारा भी क्या किए गए, लैंड रिफॉर्म्स लॉज को पास किया गया, ठीक है, जिससे कि क्या हो, जो हमारी अग्रेरियन सोसाइटी है, जो हमारी एग्रीकल्चरल पर डिपेंड सोसाइटी है, ठीक है, जो कि ज़्यादातर लोग ऐसे थे उस टाइम पे इंडिपेंडेंस के बाद भी काफ़ी टाइम तक जो कि क्या थे, मेनली एग्रीकल्चर पर ही डिपेंडेंट थे। और तो इसके लिए क्या है, सभी स्टेट्स की जो गवर्नमेंट थी उनके द्वारा जो लैंड रिफॉर्म्स थे उन लॉ उससे रिलेटेड लॉज को पास किया गया, जिससे कि क्या किया जा सके, जो रूरल पीपल हैं, जो रूरल मासेज हैं, उनकी जो कंडीशंस हैं उनको इम्प्रूव किया जा सके, ठीक है। जो ग्रामीण जनता है, जो रूरल एरियाज़ में लोग रहते हैं, उनकी जो लिविंग कंडीशंस हैं उनको क्या किया जा सके, उनकी वर्किंग कंडीशंस और लिविंग कंडीशंस को इम्प्रूव किया जा सके। और स्टूडेंट इसी के लिए जो क्या हैं, जो अलग अलग स्टेट्स की गवर्नमेंट्स हैं उनके द्वारा क्या हैं न ये सब मेजर्स किए गए, ठीक है, ये सब इम्प्लीमेंटेशन किए गए, जिसमें कि पहला इम्प्लीमेंटेशन आता है abolition of intermediaries like zamindars, jagirdars, inamdars, जिसमें ये कहा गया कि जो कि जितने भी ये इंटरमीडियरीज़ हैं, जितने भी ये बिचौलिए हैं, जिसमें कि ज़मींदार्स आते हैं, जागीरदार्स आते हैं, इनामदार्स हैं, ये क्या हैं, इन सबको अबॉलिश कर दिया जाएगा। जैसा कि स्टूडेंट पहले क्या था, ज़मींदारी प्रथा थी, उसमें क्या थे, ज़मींदार लोग क्या किया करते थे, गरीब लोगों का बहुत ज़्यादा अत्याचार किया करते थे, उनका बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन किया करते थे। तो इसीलिए स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा क्या किया गया, इनको ये जो ज़मींदार्स हैं, जागीरदार्स हैं, इनामदार्स हैं, इन इंटरमीडियरीज़ को क्या कर दिया गया, इनको अबॉलिश कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया। इसके लिए प्रोविज़न बनाए गए। उसके बाद सेकंड प्रोविज़न स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा किया गया कि क्या कि उनके द्वारा टीनेंसी रिफॉर्म्स को लाया गया। टीनेंसी रिफॉर्म्स का मीन्स स्टूडेंट, टीनेंसी रिफॉर्म्स का मीन्स ये होता है कि जैसे मान लीजिए कोई भी क्या है एग्रीकल्चरल लैंड है, वहाँ पर क्या है किसी भी गरीब किसान को हमने खेती करने के लिए उसको दे दिया, तो अब क्या होगा, हम उस किसान से कभी भी उस, उस जब भी हमारा मन आया उस टाइम पर उसे उस लैंड को वापस नहीं ले सकते हैं। इस चीज़ से उसको सिक्योरिटी देने के लिए कि क्या हो कि वो एक निश्चित टाइम तक, एक पर्टिकुलर टेन्योर तक वहाँ पर उस लैंड में खेती कर सके बिना किसी इंटरप्शन के। तो इस चीज़ के लिए गवर्नमेंट के द्वारा क्या लाए गए, गवर्नमेंट के द्वारा टीनेंसी रिफॉर्म्स लाए गए, जिसमें कि ये कहा गया कि अगर कोई भी गरीब किसान क्या है किसी भी लैंड में जो कि उसको दी गई है जिसमें वो एग्रीकल्चर करता है, तो उसको क्या है, कुछ टाइम पीरियड के लिए उसको उसमें वहाँ पर क्या है सिक्योरिटी प्रोवाइड कराई जाएगी, ठीक है। और साथ ही उसके लिए क्या है फेयर रेंट्स के भी प्रोविज़न किए गए कि उस किसान को क्या है एक क्या है उचित दर में क्या दिए जाएंगे, रेंट्स उसको दिया जाएगा। और ये कहा गया कि जो वो किसान है अगर वो उस लैंड में, एग्रीकल्चरल लैंड में अगर कोई भी प्रोडक्शन करता है तो उसका जो भी प्रोडक्शन होता है तो उसको क्या है वो मार्केट में जाके उसको क्या है फर्दर उसको बेच सकता है और उससे क्या है अपनी लाइवलीहुड अर्न कर सकता है। तो इसके लिए गवर्नमेंट क्या लाती है, टीनेंसी रिफॉर्म्स लाती है। स्टूडेंट उसके बाद जो सभी जो स्टेट की गवर्नमेंट थी उनके द्वारा क्या किया गया, उनके द्वारा जो नेक्स्ट प्रोविज़न किया गया उसमें ये किया गया कि जो जो क्या है सीलिंग्स हैं, ठीक है, जो जो प्रॉपर्टीज़ हैं, एग्रीकल्चरल जो लैंड है उसमें क्या है उन लैंड होल्डिंग्स पर सीलिंग को इम्पोज कर दिया गया, ठीक है, एक सीलिंग लिमिट को इन्फोर्स कर दिया गया, उसको इम्पोज कर दिया गया। स्टूडेंट सीलिंग का मीन्स ये होता है कि मान लीजिए किसी भी पर्सन की क्या है कोई एग्री एग्रीकल्चरल लैंड है तो गवर्नमेंट के द्वारा एक क्या है सर्टेन लिमिट स्पेसिफाई कर दी गई कि क्या होगा अगर किसी के पास क्या है उस सर्टेन लिमिट से ज़्यादा अगर किसी की प्रॉपर्टी है, ज़्यादा एग्रीकल्चरल लैंड है तो वो क्या होगा उसके उसको स्टेट के द्वारा एक्वायर किया जा सकता है और फिर उसको स्टेट के द्वारा प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं कराया जाएगा। और लेकिन उसके अंदर की जो एक जो सीलिंग लिमिट है किसी भी स्टेट के लिए स्टेट के द्वारा स्पेसिफाई की जाती है, ठीक है, प्रॉपर्टी के ऊपर। जैसे मान लीजिए एक निश्चित प्रॉपर्टी के ऊपर ये कह दिया कि क्या है, जैसे कि ढाई सौ एकड़ की ज़मीन अगर किसी पर्सन के पास है तो वो क्या होगी, इतनी सीलिंग लिमिट इस स्टेट में क्या है डिफाइन कर दी गई है। तो ये होता है कि अगर इससे ज़्यादा क्या है, इससे ज़्यादा किसी के पास प्रॉपर्टी होगी तो उसको स्टेट के द्वारा एक्वायर किया जा सकता है और उस एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी को क्या है स्टेट के द्वारा प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं कराया जाएगा। ऐसा किया गया स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा। और लोग जो भी लैंड होल्डिंग्स थी, मींस कि जो भी एग्रीकल्चरल प्रॉपर्टी थी या जो भी प्रॉपर्टी है, जो भी लैंड है, उसके ऊपर सीलिंग लिमिट्स का इम्पोजिशन कर दिया गया, उसके ऊपर एक लिमिट लगा दी गई कि इतने लैंड से ज़्यादा, अगर इतने से ज़्यादा अगर किसी की लैंड है तो उसको क्या कर दिया जाएगा, उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं कराया जाएगा और हो सके तो उसे स्टेट क्या है प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं कराएगी और उसे स्टेट के द्वारा एक्वायर भी किया जा सकता है।
और स्टूडेंट उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोविज़न किया गया उसमें ये बताया गया कि distribution of surplus land among the landless labourers. ये कहा गया कि अगर किसी की भी जो क्या है सीलिंग लिमिट से बाहर की जो लैंड है, मान लीजिए कि किसी स्टेट के स्टेट के लिए क्या है एक पर्सन की जो प्रॉपर्टी है, जो लैंड है, वो क्या है पच्चीस सौ एकड़ तक डिफाइन कर दी गई है। अगर क्या है किसी भी पर्सन के पास क्या है अट्ठाईस सौ एकड़ की प्रॉपर्टी है तो उसकी क्या है ऊपर की पच्चीस सौ से ऊपर की जो जो क्या है तीन सौ एकड़ की जो बस्ती है, ठीक है, वो तीन सौ एकड़ की जो बस्ती है वो क्या हो गई, सरप्लस लैंड हो गई। तो इस लैंड को स्टेट के द्वारा ये प्रोविज़न बनाया गया कि अब इस लैंड को क्या कर दिया जाएगा, जो लैंडलेस लेबरर्स हैं, ऐसे लेबरर्स हैं जिनके पास क्या है भूमि नहीं है, ज़मीन नहीं है, तो उनके बीच में इस तीन सौ एकड़ ज़मीन को जो कि सरप्लस है, जो कि सीलिंग लिमिट से बाहर है, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा ऐसे लोगों में, ऐसे गरीब लोगों में, ऐसे श्रमिकों में जिनके पास क्या है अपनी भूमि नहीं है। और स्टूडेंट उसके बाद एक और प्रोविज़न स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा किया जाता है और वो है कोऑपरेटिव फार्मिंग, ठीक है। Cooperative farming, student cooperative farming एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें कि क्या होता है, मान लीजिए क्या है दस छोटे छोटे किसान हैं, उनके पास क्या है एक एक एकड़ भूमि है, किसी के पास डेढ़ एकड़ है, किसी के पास दो एकड़ है। तो इस तरीके से क्या होगा, वो सब लोग जब सामूहिक रूप से खेती करेंगे, सामूहिक रूप से प्रोडक्शन करेंगे और उसके बाद जो भी उससे क्या होगा प्रोडक्शन होगा, जो भी उससे जो भी उससे उनकी इनकम होगी, तो इस तरीके से उनकी जो फार्मिंग होती है वो क्या कहलाती है, कोऑपरेटिव फार्मिंग कहलाती है। लेकिन स्टूडेंट जो ये कोऑपरेटिव फार्मिंग है इसके लिए ये बताया गया कि इसमें क्या होनी चाहिए, इसमें जो भी किसान जो आपस में खेती करते हैं वो क्या होने चाहिए, एक रूप होने चाहिए, लगभग एक समान लेवल के होने चाहिए। नहीं तो ये आशंका जताई जाती है कि मान लीजिए कोई बड़ा किसान है तो वो क्या कर सकता है, छोटे किसान को उसका जो कि क्या है प्रॉफिट होगा या फिर कोई भी चीज़ है तो वो उसको नहीं दे सकता है, या बड़ा किसान होगा तो वो छोटे किसानों पर दबाव बना सकता है। तो इसीलिए कोऑपरेटिव फार्मिंग के कॉन्सेप्ट में ये कहा गया है कि ऐसे छोटे किसान जो कि क्या हो लगभग एक समान दर्जे के हों, जिनके पास क्या हो लगभग एक समान, लगभग क्या हो ज़्यादा डिफरेंस ना हो उनकी भूमि में, और वो सब ऐसे किसान आपस में मिलकर क्या करते हैं, एक साथ उस पूरी भूमि में खेती करते हैं और उसमें प्रोडक्शन करते हैं और उससे क्या है अपनी लाइवलीहुड चलाते हैं। तो इस चीज़ के, इस कॉन्सेप्ट को क्या कहा गया, कोऑपरेटिव फार्मिंग कहा गया, और इससे क्या है काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स भी आए।
उसके बाद स्टूडेंट गवर्नमेंट के द्वारा लेबर के प्रोटेक्शन के लिए, ठीक है, जो कि क्या थे, श्रमिक थे, उनके जो लेबर सेक्शन है उनके हितों की सुरक्षा करने के लिए भी गवर्नमेंट के द्वारा, पार्लियामेंट के द्वारा अलग अलग एक्ट्स डिफरेंट डिफरेंट टाइम्स में बनाए गए, जिसमें कि सबसे पहले आता है द मिनिमम वेजेज एक्ट 1948, जिसमें कि जो लेबरर्स हैं, ठीक है, जो भी काम करने वाले वर्कर्स हैं, उनकी जो एक सर्टेन मिनिमम वेज को डिफाइन किया गया। ये क्या है, द मिनिमम वेजेस एक्ट 1948 में ऐसे प्रोविज़न किए गए। उसके बाद 1936 में आता है the payment of wages act. उसके बाद नेक्स्ट है the payment of bonus act 1965। उसके बाद गवर्नमेंट के द्वारा बनाया गया the contract labour regulation and abolition act 1970। इसमें जो कि 1970 में जो एक एक्ट आया था उसमें क्या है, कॉन्ट्रैक्ट लेबर से रिलेटेड, उसके रेगुलेशन और अबॉलिशन से रिलेटेड प्रोविजंस को बताया गया था। और उसके बाद the child labour prohibition and regulation act of 1986 को भी लाया गया, पार्लियामेंट के द्वारा पास किया गया, जिसमें कि जो भी छोटे बच्चे हैं, अगर वो क्या हैं, किसी भी जो ऐसे बच्चे जिनकी एज क्या हो 14 ईयर से कम हो, उनके लिए भी प्रोविजंस को बताया गया कि क्या है, चाइल्ड लेबर क्या क्या है, प्रोहिबिशन है। और 14 ईयर से कम एज के जो बच्चे होंगे उनको क्या है, किसी भी हार्मफुल या ऐसी फैक्ट्रीज़ में जो कि क्या हो, हार्मफुल हो, वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट नहीं दिया जाएगा। इस चाइल्ड लेबर और prohibition, child labour prohibition and regulation act of 1986 में ऐसे प्रोविजंस किए गए थे। उसके बाद नेक्स्ट आता है the bonded labour system abolition act 1976, ठीक है, जिसमें कि बॉन्डेड लेबर जो था, बॉन्डेड लेबर सिस्टम था, उसके अबॉलिशन के कॉन्सेप्ट्स दिए गए थे, उसके अबॉलिशन से रिलेटेड प्रोविजंस को दिया गया था और the bonded labour system abolition act को 1976 में लाया गया था। उसके बाद student the trade union act आता है 1926 में। उसके बाद फैक्ट्रीज एक्ट आता है 1948 में, माइंस एक्ट आता है 1952 में, द इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स एक्ट आता है 1947 में। उसके बाद नेक्स्ट आता है the workmen's the workmen's compensation act 1923। उसके बाद गवर्नमेंट के द्वारा चाइल्ड लेबर को बैन कर दिया गया 2006 में, ठीक है, 2006 में गवर्नमेंट के द्वारा चाइल्ड लेबर को बैन कर दिया गया। उसके बाद स्टूडेंट जो child labour prohibition and regulation act था 1986 का, ठीक है, जो child labour prohibition and regulation act था 1986 का, उसको 2016 में इस लॉ को रीनेम कर दिया गया और उसका नया नाम क्या रख दिया गया, the child and adolescent labour prohibition and regulation act of 1986। Next point है इसमें कि जो भी क्या हैं, जो विमेन वर्कर्स हैं, जो क्या हैं, महिला वर्कर्स हैं, विमेन वर्कर्स हैं, उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, उनके हितों की रक्षा करने के लिए, उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने के लिए 1961 में पार्लियामेंट के द्वारा लाया जाता है, पास किया जाता है द मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961, जिसमें कि क्या है, जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, जो प्रेग्नेंट विमेन वर्कर्स हैं, उनके लिए जो लीव है उनका प्रोविज़न किया गया और उनके लिए जो बेनिफिट हैं उसको, उसके प्रोविज़न्स को इस एक्ट में बताया गया। और उसके साथ ही विमेन वर्कर्स के लिए आता है इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट ऑफ 1976, जिसमें कि विमेन वर्कर्स के लिए ये प्रोविज़न किए गए कि उन्हें भी क्या दिया जाए, इक्वल रेम्यूनरेशन दिया जाए, इक्वल पेमेंट दिया जाए, जो कि equal pay for equal work के कॉन्सेप्ट पर काम करता है। ऐसा कहा गया कि क्या, क्या किया जाए, जो विमेन वर्कर्स हैं उनके लिए भी क्या हो, इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट को लाया जाए 1976 में, जिसको एप्लीकेबल किया गया था, जिसमें ये कहा गया था कि जो भी विमेन वर्कर्स हैं उनको भी इक्वल पेमेंट दिया जाए फॉर इक्वल वर्क। उसके बाद ये कहा जाता है कि various measures have been taken to utilise the financial resources for promoting the common good. ये कहा गया कि जो भी फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं उनको क्या है, सभी लोग यूज़ कर सकें, उनका जो यूटिलाइजेशन है वो क्या हो, पब्लिक वेलफेयर में हो, इस चीज़ के लिए जिससे कि कॉमन कॉमन गुड हो, उसको क्या हो, उस उस कॉन्सेप्ट को प्रमोट किया जा सके और सभी लोग क्या हो, जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं उनको यूटिलाइज़ कर सकें। इसके लिए भी गवर्नमेंट के द्वारा डिफरेंट डिफरेंट मेजर्स लिए गए, जिसमें से कि स्टूडेंट सबसे पहला गवर्नमेंट के द्वारा स्टेप उठाया गया कि गवर्नमेंट के द्वारा 1956 में जो लाइफ इन्फॉर जो लाइफ इंश्योरेंस था उसका नेशनलाइजेशन कर दिया गया, जो कि आज क्या है, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन कहलाती है। उसका 1956 में क्या कर दिया गया था, गवर्नमेंट के द्वारा नेशनलाइजेशन कर दिया गया था, राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था, जिसका मेन एम ये था कि जो भी फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं उनको क्या है सभी लोगों के द्वारा यूज़ किया जा सके, ठीक है, पब्लिक वेलफेयर में यूज़ किया जा सके और वो क्या हो, जो वेल्थ का कंसंट्रेशन है वो कुछ पर्टिकुलर सोसाइटी के ही लोगों तक ना रह जाए। उसके बाद गवर्नमेंट के द्वारा जो इंडिया के जो 14 लीडिंग कॉमर्शियल बैंक्स थे, ठीक है, जो 14 बड़े कॉमर्शियल बैंक थे इंडिया के, उनका भी 1969 में इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के द्वारा नेशनलाइजेशन कर दिया गया। और स्टूडेंट गवर्नमेंट के के द्वारा ही 1971 में जो जनरल इंश्योरेंस है उसका भी नेशनलाइजेशन कर दिया गया, जिससे कि फाइनल जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, जो इकोनॉमिकल रिसोर्सेज हैं, उनको क्या है सभी लोगों के द्वारा यूटिलाइज़ किया जा सके और जो कॉमन यूड है, कॉमन गुड है, ठीक है, उसको प्रमोट किया जा सके। मीन्स कि सभी लोग क्या हैं यूज़ कर सकें जो भी फाइनल, जो भी क्या है फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, जो भी हमारे क्या हैं इकोनॉमिक रिसोर्सेज हैं उनका। उसके बाद गवर्नमेंट के द्वारा एक नेक्स्ट कॉन्सेप्ट लाया जाता है, नेक्स्ट प्रोविज़न लाया जाता है, जिसमें बताया गया कि abolition of privy purses in 1971। Student, privy purses का जो कॉन्सेप्ट है वो ब्रिटिशर्स लाए थे। ब्रिटिशर्स जब हमारे इंडिया में रूल करते थे तो उस टाइम पे जो क्या थे प्रिंसली स्टेट से उनको उनको क्या है ब्रिटिशर्स के द्वारा, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा कुछ पेंशन दी जाती थी, इसको ही क्या कहा जाता था, प्राइवी पर्सेस कहा जाता था। लेकिन स्टूडेंट ये जो कॉन्सेप्ट है तब से चला आ रहा था और जब इंडिपेंडेंस, इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली तो उस टाइम पे जो सरदार सरदार वल्लभ भाई पटेल होते हैं वो क्या थे, वो उन्होंने जब इस चीज़ को देखा कि जो क्या है जो प्रिंसली स्टेट्स हैं उनको उनको ब्रिटिशर्स के द्वारा ये ऑप्शन दिया गया था कि वो क्या कर सकते हैं, वो चाहें तो इंडिया में मिल सकते हैं, वे चाहें तो पाकिस्तान में मिल सकते हैं और वो चाहें तो इंडिपेंडेंटली अपना अपना ही राज्य चला सकते हैं। तो स्टूडेंट, लेकिन जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे उन्होंने देश की एकता और अखंडता को बनाने के लिए, यूनिटी और सिक्योरिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए उन्होंने क्या किया, वो प्रिंसली स्टेट के पास जाते हैं और उनसे कहते हैं कि आपको क्या होगा, आपको एक क्या होगी, वही जो जो प्राइवेट पर्सेस का कॉन्सेप्ट है उसी को आगे बढ़ाते हुए ये कहा कि आप इंडिया में मिल जाइए और क्या होगा, जो इनके राजा रजवाड़े थे उनको क्या दी जाएगी, एक पेंशन दी जाएगी। तो गवर्नमेंट के गवर्नमेंट के द्वारा क्या है, अभी तक वो 1950 तक भी।
जब तक कि 1971 में इसको अबॉलिश किया गया था, उससे पहले तक जितने भी प्रिंसली स्टेट्स थे उनके जो भी राजा थे उनको क्या दी जा रही थी, गवर्नमेंट के द्वारा, इंडिपेंडेंस के बाद भी इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा पेंशन प्रोवाइड कराई जा रही थी। लेकिन स्टूडेंट उस टाइम पे ये ज़रूरी था क्योंकि इससे क्या था, हमारे देश की जो सिक्योरिटी है, हमारे देश की जो एकता है, यूनिटी है, वो क्या है, बनी रहनी चाहिए थी, इसीलिए। लेकिन क्या है, अब इंडिया इंडिपेंडेंट था और अब क्या है, 1971 में उस टाइम पे हमारे देश में बहुत ज़्यादा गरीबी थी। एक तरफ क्या था, देश में बहुत सारे गरीब लोग थे जिनके पास क्या है, दो वक्त की रोटी के लिए भी क्या था, पैसा नहीं था। और वहीं दूसरी तरफ ये प्रिंसली स्टेट्स के जो राजा रजवाड़े थे जिनको कि गवर्नमेंट के द्वारा ये प्राइवी पर्सेस के रूप में क्या दी जा रही थी, उनको पेंशन प्रोवाइड कराई कराई जा रही थी। तो ये क्या था, ये बहुत डिस्प्यूटेड कॉन्सेप्ट बन गया था कि देश में एक तरफ जहाँ निर्धन लोग हैं, पुअर पीपल हैं, वहीं दूसरी तरफ क्या है, ये प्रिंसली स्टेट्स के जो क्या हैं, जो जो किंग हैं, जो राजा लोग हैं, उनको क्या दी जा रही है, पेंशन दी जा रही है। तो इसीलिए क्या हुआ, विरोध होने पर गवर्नमेंट के द्वारा इस प्राइवी पर्सेस का अबॉलिशन कर दिया गया, ठीक है। और 1971 से जितने भी अगर प्रिंसली स्टेट के जो भी राजा रजवाड़े थे उनको अब से ये पेंशन देने का जो प्रोविज़न था उसको समाप्त कर दिया गया। और ये कहा गया कि जितने भी जो भी हैं, अब क्या होगा, आपको क्या होगा, फ्री में पैसे नहीं दिए जाएंगे। अब आप भी क्या करिए, जैसे सब लोग मेहनत करते हैं वैसे ही आप भी करिए और आप भी अपनी आजीविका को चलाइए। उसके बाद नेक्स्ट है, नेक्स्ट आता है हमारा the legal services authorities act 1987। Student, जो ये legal services authorities act of 1987 है, ये क्या है, इसका एस्टेब्लिशमेंट गवर्नमेंट के द्वारा किया गया और इसके थ्रू हमारे देश में क्या है, लोक अदालत को एस्टेब्लिश किया गया। और ये कहा गया कि जो भी क्या है, गरीब लोग हैं, जो पुअर लोग हैं, उनको भी क्या दी जाएगी, फ्री और कम्पिटेंट लीगल एड दी जाएगी। मीन्स क्या होगी, उनको फ्री और एक सही लीगल कानूनी राय गरीब लोगों को प्रोवाइड कराई जा सकेगी, ठीक है। और ये किसके थ्रू ये प्रोविज़न किया गया, the legal services authorities act 1987 में ये प्रोविज़न किया गया कि कि जितने भी गरीब लोग हैं उनको अब मुफ्त में कानूनी सलाह प्रोवाइड कराई जाएगी, जो कि क्या होगी, कम्पिटेंट होगी, उचित होगी। और इसके लिए क्या है, पूरा एक पूरा एक नेशन वाइड नेटवर्क को तैयार किया गया और लोक अदालत का फॉर्मेशन किया गया, जिससे कि जो इक्वल जस्टिस का कॉन्सेप्ट है उसको प्रमोट किया जा सके और गरीब लोगों को भी न्याय दिया जा सके। ये कहा जा रहा था कि जो भी रिच पर्सन है वो जुडिशियरी की प्रोसेस में जाकर क्या है अपना जस्टिस तो पा लेते हैं, लेकिन जो गरीब लोग हैं अगर उनको कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उनके पास क्या है फाइनेंशियल रिसोर्सेज का का जो कमी है, जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज का जो लैक है, उसके कारण क्या है वो लोग क्या करते हैं, वो जुडिशियरी से अपने जो इक्वल जस्टिस है इस कॉन्सेप्ट को वो नहीं प्राप्त कर पाते हैं, इससे लाभान्वित नहीं हो पाते हैं। तो इसीलिए जो ये legal services authorities act of 1987 है, इसके थ्रू गवर्नमेंट के द्वारा लोक अदालत को कंट्री के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में क्या किया गया, एस्टेब्लिश किया गया और जो भी पुअर पर्सन थे, जो गरीब लोग थे, उनके लिए फ्री और कम्पिटेंट लीगल एड का प्रोविज़न किया गया। और स्टूडेंट जो ये लोक अदालत है ये क्या है, स्टैट्यूटरी बॉडी है, जिसमें कि क्या हो अगर किसी भी पर्सन के क्या हो कोई भी क्या हो लीगल डिस्प्यूट्स हो, जो कि जिनका नेचर क्या हो सिविल नेचर के लीगल डिस्प्यूट्स हो, तो उनमें उनको क्या है लोक अदालत के थ्रू सॉल्व किया जा सकता है। वहाँ पर जाकर दोनों पार्टियाँ रिजॉल्यूशन करवा सकती हैं। और स्टूडेंट ये जो लोक अदालत है इनको एक सिविल कोर्ट का स्टेटस गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड कराया गया है। और इनके जो भी जो ये जो क्या है लोक अदालत है, अगर इनके जो भी डिसीज़न होंगे वो क्या होंगे, इन्फोर्सेबल होंगे और मान्य होंगे। और ये दोनों ही पार्टीज़ पर क्या होंगे, जितनी जो भी पार्टीज़ हैं वहाँ पर जो भी क्या करती हैं, जो भी जाती हैं अगर सिविल कोर्ट में, ठीक है, जो सिविल कोर्ट का ही दर्जा दिया गया है लोक अदालत को भी, तो लोक अदालत का अगर कोई भी डिसीज़न दिया जाएगा तो वहाँ पर जितनी भी पार्टीज़ होंगे, जितने भी क्या होंगे, जितने भी, तो उन दोनों ही पार्टीज़ के लिए वो बाइंडिंग होंगे, उन सभी पर वो अप्लाई होंगे और उनको वो मान्य होंगे। और साथ ही ये कहा गया है कि लोक अदालत का जो भी डिसीज़न होगा वो फाइनल होगा और कोई भी पर्सन क्या है फिर इन लोक अदालत के डिसीज़न के अगेंस्ट किसी भी अदर कोर्ट में क्या है अपील नहीं कर सकता है। ये कहा गया है कि लोक अदालत जो भी डिसीज़न दे देगी वो फाइनल होगा और किसी भी अदर कोर्ट में इसके डिसीज़न के अगेंस्ट क्या है कोई भी अपील नहीं की जा सकती है। उसके बाद गवर्नमेंट के द्वारा जो क्या है रूरल एरियाज़ में जो कॉटेज इंडस्ट्रीज़ हैं इनके डेवलपमेंट पे, इनके डेवलपमेंट के लिए भी डिफरेंट डिफरेंट बॉडीज़ को, डिफरेंट डिफरेंट बोर्ड्स को और कॉरपोरेशन को इस्टेब्लिश किया गया, जिससे कि रूरल एरियाज़ में, ग्रामीण क्षेत्रों में कॉटेज इंडस्ट्रीज़ के डेवलपमेंट के लिए काम किया जा सके। जिसमें कि सबसे पहले आता है Khadi and village industries board, उसके बाद इस्टेब्लिश किया गया Khadi and village industries commission. फिर क्या है, पहले Khadi and village industries board बनाया गया, उसके बाद Khadi and village industries commission का फॉर्मेशन किया गया। उसके बाद गवर्नमेंट के द्वारा बनाया गया स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ बोर्ड, उसके बाद नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज़ कॉरपोरेशन का फॉर्मेशन किया गया। उसके बाद बनाया गया हैंडलूम बोर्ड, उसके बाद हैंडीक्राफ्ट बोर्ड को बनाया गया, उसके बाद कॉयर बोर्ड को भी बनाया गया और सिल्क बोर्ड का भी फॉर्मेशन गवर्नमेंट के द्वारा रूरल एरियाज़ में किया गया, जिससे कि जो कॉटेज इंडस्ट्रीज़ हैं उनको क्या किया जा सके, उनका डेवलपमेंट ग्रामीण क्षेत्रों में किया जा सके। और उसके बाद स्टूडेंट इसमें जो नेक्स्ट पॉइंट है उसमें बताया गया है कि गवर्नमेंट के द्वारा कुछ ऐसे प्रोग्राम्स भी लॉन्च किए गए जिससे कि क्या हो सके, जो लोग हैं उनका जो ले जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, जो लहन जो रहन रहन सहन का तरीका है उसको भी क्या किया जा सके, उसको भी रेज़ किया जा सके, उसको भी अच्छा बनाया जा सके। इसके लिए भी गवर्नमेंट के द्वारा बहुत सारे प्रोग्राम लॉन्च किए गए, जिसमें जिसमें कि जो प्रोग्राम है, पहला प्रोग्राम लॉन्च किया गया the community development programme 1952। Next है the hill area development programme 1960, drought prone area programme 1973, जिसमें कि ये प्रोविज़न किए गए कि इन पर्टिकुलर प्लेसेस पर जो भी लोग रहते हैं उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड है, जो रहने का तरीका है, उसको क्या किया जा सके, उसको अच्छा बनाया जा सके, उसको रेज़ किया जा सके, ठीक है, उसको और डेवलप किया जा सके। उसके लिए ही बनाया गया मिनिमम नीड्स प्रोग्राम 1974। उसके बाद आया इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम 1978। ये सारे प्रोग्राम्स क्या हैं, गवर्नमेंट के द्वारा ये सारी स्कीम्स को लॉन्च किया गया, जिससे कि जो लोगों के जो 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 लोगों का रहने का तरीका है, जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, उसको सुधारा जा सके, उसको और अच्छा बनाया जा सके। और इसमें ही क्या है, गवर्नमेंट के द्वारा लाई जाती है स्कीम जो कि क्या कहलाती है, जवाहर रोजगार स्कीम 1989, ठीक है। उसके बाद 1999 में गवर्नमेंट के द्वारा लाई जाती है स्वर्ण स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना और गवर्नमेंट के द्वारा 2001 में लाई जाती है संपूर्ण ग्रामीण रोज़गार योजना, ठीक है, 2001 में, जिससे कि क्या हो, जो लेबरर्स थे, जो लोग थे, जो ग्रामीण लोग थे, उनके लिए क्या है, इसमें रोज़गार देने का, उनको एम्प्लॉयमेंट देने के प्रोविज़न्स किए गए थे। उसके बाद गवर्नमेंट के द्वारा प्रोग्राम लाया जाता है national rural employment guarantee programme 2006, ठीक है, national rural employment guarantee programme 2006। उसके बाद स्टूडेंट गवर्नमेंट ने क्या है, जो हमारी वाइल्ड लाइफ है और जो हमारे फॉरेस्ट हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए भी गवर्नमेंट के द्वारा एक्ट को पास किया जाता है। वाइल्ड लाइफ के लिए लाया जाता है the wild life protection act 1972 और जो फॉरेस्ट हैं उनके सेफगार्ड के लिए, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए लाया जाता है 1986 में फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980, ठीक है, ना लाया जाता है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 लाया जाता है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट है इसमें ये बताया गया है कि the water and air act have provided for the establishment of the central and state pollution control boards. ये कहा गया कि जो central and state state pollution control board है उसके उस उसका भी एस्टेब्लिशमेंट किया गया, ठीक है, जिस जिसमें कि वाटर और एयर एक्ट्स को भी बनाया गया जिसके थ्रू, ठीक है, वाटर जिसमें कि वाटर से रिलेटेड एक्ट को बनाया गया और एयर एक्ट को बनाया गया, जिसके लिए किसका एस्टेब्लिशमेंट किया गया, सेंट्रल और state pollution control board board का एस्टेब्लिशमेंट किया गया। और उनके थ्रू क्या किया गया, जो भी इन्वायरमेंट है उसको प्रोटेक्शन और इम्प्रूवमेंट के जो उनके जो प्रोसेस हैं उनको और इंक्रीज़ किया गया, उनको और बढ़ाया गया। The National Forest Policy 1988 aims at the protection, conservation and development of forest. ये कहा गया है कि जो नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी है 1988 की, वो क्या करता है, उसका मेन ऑब्जेक्टिव है कि क्या किया जा सके, जो भी फॉरेस्ट हैं, ठीक है, फॉरेस्ट के डेवलपमेंट के लिए काम किया जा सके, फॉरेस्ट को प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जा सके और फॉरेस्ट के कंजर्वेशन के लिए, उनके संरक्षण के लिए काम किया जा सके। और ये प्रोविज़न किए गए the national forest policy 1988 में। और वाइल्ड लाइफ के प्रोटेक्शन के लिए गवर्नमेंट के द्वारा क्या लाया गया, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 लाया गया। और फॉरेस्ट के लिए, फॉरेस्ट के कंजर्वेशन के लिए, फॉरेस्ट को सेफगार्ड करने के लिए गवर्नमेंट के द्वारा लाया जाता है The forest conservation act 1980, ठीक है, the forest conservation act 1980 लाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है कि गवर्नमेंट के द्वारा एग्रीकल्चर को भी क्या है, मॉडर्नाइज बनाने के लिए इसको क्या किया जाता है, इम्प्रूव्ड एग्रीकल्चरल इनपुट्स को प्रोवाइड कराया जाता है, जिसमें कि हाइब्रिड सीड्स का यूज़ किया जाता है, फर्टिलाइजर्स का यूज़ किया गया और इरिगेशन फैसिलिटीज़ को बढ़ाया गया, जिससे कि क्या हो, जो एग्रीकल्चर है उसको क्या किया जाए, मॉडर्नाइज्ड बनाया जाए, उसको आधुनिक बनाया जाए। किसके थ्रू, इम्प्रूव्ड, जिसके, जिससे कि क्या हो, जो इम्प्रूव्ड एग्रीकल्चरल जो सीड्स हैं, जिससे कि क्या किया जाए, जो इम्प्रूव्ड एग्रीकल्चरल इनपुट्स हैं, मींस कि अपनी एग्रीकल्चर को करने के लिए उसमें जो उचित साधन हैं उनका यूज़ किया जाए, जैसे कि अच्छे बीजों का यूज किया जाए, अच्छे फर्टिलाइज़र्स का यूज किया जाए और प्रॉपर इरिगेशन फैसिलिटीज़ को प्रोवाइड करा के एग्रीकल्चर को अच्छा बनाया जा बनाया जाए, उसको मॉडर्नाइज किया जाए, जिससे कि क्या हो, प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके। Various steps have also been taken to organize animal husbandry on the modern and scientific lines. ये कहा गया कि ये ये जो भी और साथ ही साथ क्या है, बहुत सारे स्टेप्स लिए गए जिससे कि क्या हो, जो एनिमल हस्बेंड्री है और जो क्या हो मॉडर्न साइंटिफिक लाइंस हैं उनके थ्रू क्या हो, इन चीज़ों का जो भी प्रोडक्शन है उनको बढ़ाया जा सके और एनिमल हस्बेंड्री में भी जो साइंटिफिक लाइंस हैं, जो मॉडर्न टेक्निक्स हैं उनका यूज़ करके क्या किया गया, इनमें भी प्रोडक्शन को बढ़ाया गया। ठीक है, नेक्स्ट है स्टूडेंट कि गवर्नमेंट के द्वारा क्या किया गया, seventy third amendment act of 1992 के थ्रू जो विलेज लेवल में जो थ्री टियर पंचायती राज सिस्टम है उसको क्या है, हमारे रूरल लेवल में उसको लाया गया, उसका इस्टेब्लिशमेंट किया गया, जिसके जिसको कि seventy third amendment act of 1992 के थ्रू जो पंचायती राज सिस्टम है उसको क्या है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस प्रोवाइड कराया गया और प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराया गया पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को। ठीक है, उसके लिए क्या है, थ्री टियर पंचायती राज सिस्टम को इस्टेब्लिश किया गया विलेज लेवल पर, तालुका लेवल पर और जिला लेवल पर। किस पर, कहाँ पर, रूरल एरियाज़ में ये पंचायती राज सिस्टम को इस्टेब्लिश किया गया लोकल गवर्नमेंट के एक कॉन्सेप्ट के रूप में। और जिससे कि ये कहा गया कि इससे क्या होगा, ये क्या है, गांधी जी का जो ड्रीम था उसका रियलाइजेशन होगा, जो कि क्या चाहते थे कि जो हमारे गांव होने चाहिए वो क्या होने चाहिए, रिपब्लिक होने चाहिए, वो उनका क्या होना चाहिए और वहाँ पर अपनी एक सेल्फ गवर्नमेंट होनी चाहिए। ये गांधी जी के द्वारा कहा गया था और गांधी जी इस चीज़ को चाहते थे कि विलेजेस में क्या हो, रूरल एरियाज़ में पंचायती राज सिस्टम आना चाहिए। पंचायती राज सिस्टम जो है वो रूरल लेवल पर आता है, जिसमें कि जिसकी जो यूनिट्स हैं वो क्या होती हैं, विलेज लेवल पे, तालुका लेवल पे और जिला लेवल पे, ठीक है, यानी विलेज में, तालुका में और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर। इस तरीके से कहा गया है कि इसके थ्रू ये आता है seventy third amendment act of 1992 के थ्रू क्या किया गया, हमारा जो ये पंचायती राज सिस्टम है उसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस प्रोवाइड करा दिया गया और पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराए गए 1992 के सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू। तो स्टूडेंट अभी हम अभी का लेक्चर हम यहीं तक रखते हैं। I hope कि आपको समझ में आया हो। स्टूडेंट्स, ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है Implementation Of Directive Principles. आप इसमें समझ ही रहे होंगे कि अभी तक हमने क्या-क्या चीज़ें सारे क्या है जो भी जितनी भी क्या है Directive Principles से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं, मीन्स कि इसमें गवर्नमेंट के द्वारा जितनी भी ऐसी चीज़ें हैं जो कि क्या हो सोशल वेलफेयर के लिए ज़रूरी हों, ठीक है, जो क्या हो सोशल वेलफेयर के लिए ज़रूरी हों, गवर्नमेंट के द्वारा लाई गई ऐसी सारी पॉलिसीज़ को हम इसमें डिस्कस कर रहे हैं। इसीलिए क्या है ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है। तो स्टूडेंट अभी हमने यहाँ पर क्या है पंचायती राज सिस्टम तक हमने पढ़ लिया है। अपने नेक्स्ट लेक्चर में इसी, इसी क्या है टॉपिक को हम और फर्दर कंटिन्यू करेंगे और गवर्नमेंट के क्या हैं कुछ और प्रोविजंस को स्टडी करेंगे जिसके थ्रू की क्या है हमारे देश में जो कंट्री में जो पब्लिक वेलफेयर में सोशल वेलफेयर में जो जो गवर्नमेंट के द्वारा काम किए गए हैं जिसके थ्रू की जो directive principles of state policy है उनके इम्प्लीमेंटेशन को क्या किया गया है एप्लीकेबल बनाया गया है। इसको हम फर्दर कंटिन्यू अपने नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे और अभी तक अभी यहीं तक रखते हैं। I hope student कि आपको समझ में आया हो। Thanks for watching.